हेलो बच्चों, welcome back to A T Z academy. Trigonometry हम लोग जेई 2024 के लिए पढ़ रहे हैं और अभी तक ट्रिग्नोमेट्री में हमने 9 लेक्चर्स कर लिए हैं, जिसमें काफ़ी पोर्शन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री हमने कवर कर लिया है। तो जैसा लास्ट लेक्चर में भी मैंने बताया था कि अब धीरे-धीरे हम लोग ट्रिग्नोमेट्री के एंड फेज पे पहुंच रहे हैं। तो आज हम लोग बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्री लेक्चर 10 में trigonometric identities in a triangle की, ठीक है। ये लेक्चर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी आइडेंटिटीज हम पढ़ेंगे जो काफ़ी हेल्प कर सकती हैं हमें आगे सवाल करने में और चीज़ों को और अच्छी तरीके से समझने में। तो अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैथमेटिक्स को हम लोग बहुत ही डिटेल में और बहुत ही अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे, जो आपके लिए एग्जामिनेशन को प्रिपेयर करने में काफ़ी हेल्पफुल होगा। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने कमेंट्स इस वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिए कि ये जो सीरीज़, लेक्चर सीरीज़ मैं ले रहा हूँ वो आपके लिए कितना हेल्पफुल हो पा रहा है। और अगर कुछ सजेशंस हैं तो वो भी ज़रूर मेरे साथ शेयर करिए ताकि आगे के लेक्चर्स में और भी ज़्यादा इफेक्टिव बना सकूं आपके लिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम लोग सीधे लेक्चर में आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि आज हम लोग जो बात करेंगे वो होगा trigonometric identities in a triangle, ठीक है। So today will be talking about trigonometries, trigonometric identities in a triangle, identities in a triangle, ठीक है। तो देखिए, triangle की जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और जो हमको बहुत अच्छी तरीके से पता है और बचपन से पता है, वो ये होती है कि अगर हमारे पास कोई एक triangle दिया हुआ है, लेट अस से एक triangle बना लेते हैं, say this is a triangle we have, और ये हमारे पास triangle ए बी सी दिया हुआ है। इसको हम लोग एंगल ए बोलते हैं वर्टेक्स ए पे, ये वर्टेक्स बी पे एंगल बी और ये वर्टेक्स सी पे एंगल सी बोलते हैं। तो जो प्रॉपर्टी हम बचपन से जानते हैं ट्रिग्नोमेट्री की, वो triangle के बारे में, वो ये है कि तीनों एंगल्स का जो सम होता है वो पाई के बराबर होता है और pi is equivalent to 180 degrees. तो ये प्रॉपर्टी हम लोग ट्रिग्नोमेट्री की बहुत, triangle की बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। तो मेजॉरिटी जो आइडेंटिटीज आज हम पढ़ेंगे उसमें इस नॉलेज का कि sum of all the angles of a triangle, internal angles of a triangle is equal to pi, ये काफी हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो जो बहुत बेसिक आइडेंटिटीज हैं वो तो हम आराम से ऐसे लिख सकते हैं कि अगर मान लीजिए sine of A plus B लिखना है हमें, ठीक है, तो हम जानते हैं कि sine of A plus B, यहाँ से क्लियरली आप देख पा रहे हो कि ए प्लस बी को हम पाई माइनस सी लिख सकते हैं। तो ए प्लस बी के बदले में अगर हम पाई माइनस सी लिखेंगे तो ये बन जाएगा sine of pi minus c, और sine of pi minus c किसके बराबर होता है, साइन सी के बराबर होता है, ठीक है। Similarly sine of B plus C sine A के बराबर हो जाएगा और sine of C plus A sine B के बराबर हो जाएगा। तो उनको मैं नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि यहाँ से वो तीनों, अ, बाकी के दो क्वांटिटीज जो मैंने बोले वो ऑब्वियसली आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएँगे। अगर मैं cos of A plus B की बात करता हूँ तो यहाँ पे वापस से ए प्लस बी के बदले में हम पाई माइनस सी लिख सकते हैं, तो cos of pi minus C minus cos C हो जाता है, ठीक है। और यहीं पे अगर हम tan की बात करें तो tan of A plus B भी आपके पास कितना हो जाएगा, ए प्लस बी के बदले में वापस से पाई माइनस सी लिखिएगा तो ये माइनस tan सी हो जाएगा, ठीक है। और कॉट के बारे में भी आप वैसे ही लिख सकते हैं, अगर tan के बारे में पता है तो कॉट के बारे में आपको पता ही है, ठीक है। तो ये तो बहुत ऑब्वियस हो गया। सिमिलरली हाफ एंगल में भी आप चाहो तो हाफ एंगल में भी इसको लिख सकते हो। हाफ एंगल में अगर मान लीजिए आपको sine of A plus B by two लिखना है, देखिए ये क्वांटिटीज आप अच्छे तरीके से देख लीजिए क्योंकि कई बार क्वेश्चन में हम इनको डायरेक्टली यूज कर लेंगे। तो a plus B by two, तो a plus B by two को हम pi by two minus C by two लिख सकते हैं, है कि नहीं। यहाँ पे मैं इसको लिख सकता हूँ sine of pi by two minus C by two, है ना। और pi by two minus theta, sine of pi by two minus theta कितना हो जाता है, कॉस थीटा, यानी ये बन जाएगा आपका cos of C by two, ठीक है। सिमिलरली अगर आप कॉस के बारे में लिखो तो cos of A plus B by two हम क्या लिख सकते हैं, cos of pi by two minus C by two, है ना। और ये वैल्यू हमारे पास हो जाएगी sine of C by two, ठीक है। सिमिलरली tan के लिए भी हम लिख सकते हैं, तो tan of A plus B by two, this will become tan of pi by two minus C by two, है ना। और tan of pi by two minus C by two कितना हो जाएगा, cot of C by two, ठीक है। तो ये तो बहुत बेसिक आइडेंटिटीज हैं। सिमिलरली आप चाहें तो इसको डबल एंगल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अगर a plus B plus C is equal to pi है तो two A plus two B plus two C is equal to कितना हो जाएगा, टू पाई, है ना। तो यहाँ से अगर आप sine of two A plus two B अगर निकालना चाहो, sine of two A plus two B, तो ये हम लिख सकते हैं sine of two pi minus two C, है ना। और sine of two pi minus theta हमारे पास माइनस साइन थीटा हो जाता है, तो ये माइनस साइन टू सी बन जाएगा। Similarly cos of two A plus two B अगर हम लिखना चाहें तो ये हमारे पास बन जाएगा cos of two pi minus two c, है ना, और ये cos of two pi minus theta हमारे पास कॉस थीटा ही होता है, तो ये बन जाएगा हमारे पास कॉस ऑफ टू सी। और सिमिलरली tan के लिए भी लिख सकते हैं, तो tan of two A plus two B is equal to tan of two pi minus two c, और ये बन जाएगा हमारे पास minus tan of two c. So ये तो प्रॉपर्टीज और आइडेंटिटीज जो हमने लिखी, ये बहुत बेसिक आइडेंटिटीज हैं और ये सोनली इस बात पे डिपेंड करती हैं कि a plus b plus c is equal to pi है। इसमें हमने एज सच बहुत ज्यादा कुछ मैनिपुलेशन किया नहीं, ये सिर्फ अलाइड एंगल्स का हमने यहाँ पे एप्लीकेशन किया है, ठीक है। अब इसके बाद एक्चुअली हम कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज ऐसे पढ़ेंगे जो काफी फ्रिक्वेंटली हम लोग यूज करने वाले हैं आगे चल के, ठीक है। जिसमें से सबसे पहली आइडेंटिटी जो हम लोग देखेंगे वो होता है कि अगर हमारे पास, ऑब्वियसली इसमें हमेशा याद रखिए कि जो कंडीशन रहेगा, क्योंकि हम triangle के अंदर की ही बात कर रहे हैं, तो condition a plus b plus c is equal to pi इन सारी आइडेंटिटीज के लिए ट्रू है, ठीक है। तो सबसे पहली आइडेंटिटी ये कहती है कि अगर आपके पास sine two A plus sine two B plus sine two C है, तो आप इसको लिख सकते हो four times of sine A sine B sine C. आता कैसे है तो ये प्रूफ कर सकते हैं, ठीक है, लेट्स प्रूव इट। देखिए साइन टू ए को फॉर द टाइम बीइंग मैं ऐसे ही रहने देता हूं, एलएचएस से शुरुआत करते हैं। Sine two B plus sine two C, यहां पे ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूला यूज करते हैं, तो साइन सी प्लस डी वाला ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूला हम यूज करेंगे, तो twice of sine of two B plus two C upon two, तो ये बन जाएगा बी प्लस सी, है ना, और into cos of two B minus two C upon two यानी बी माइनस सी, ठीक है। अच्छा, इस साइन टू ए को मैं two sine A cos A लिख सकता हूं, है ना, और ये साइन बी प्लस सी, थोड़ी देर पहले ही हमने ये आइडेंटिटी देखी थी कि बी प्लस सी को हम पाई माइनस ए लिख सकते हैं, तो ये बन जाएगा sine of pi minus A and sine of pi minus A is sine A, तो यहां पे plus two sine A into cos of B minus C हो गया, ठीक है। अब इन दोनों में से टू साइन ए हम कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। अब यहां पे एक बचेगा कॉस ए, ठीक है, कॉस ए बचेगा, लेकिन कॉस ए को, ए को हम लिख सकते हैं pi minus B plus C, तो मैं ए के बदले में फॉर द टाइम में लिखता हूं pi minus B plus C. आपको रीजन समझ में आ जाएगा कि ये ऐसा क्यों लिखा हमने, क्योंकि यहां पे एक cos of B minus C already है, तो मैं चाह रहा था कि यहां पे जो कॉस वाला टर्म हो उसमें भी बी और सी वाले टर्म्स हैं, बी और सी वाले एंगल्स हैं, ठीक है। तो ये बन जाएगा two sine A इसको मैं पहले लिख ले रहा हूं cos of b minus c, ठीक है, और cos of pi minus theta हमारे पास माइनस cos theta होता है, तो ये बन जाएगा minus cos of b plus c, ठीक है। अब हमारे पास बन गया cos of b minus c minus cos of b plus c, ठीक है। Cos of b minus c को एक्सपैंड करिएगा तो ये बनता है cos a cos b plus sin a sin b। Cos of b plus c को एक्सपैंड करिएगा तो ये बनता है cos a cos b minus sin a sin b। Simplify होके ये बन जाएगा cos a cos b वाला टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा और यहां पे आपके पास बन जाएगा two sin a, sorry two sin b sin c, ठीक है। और फाइनली देखिए आपको आपका रिजल्ट मिल गया, that is four sine A sine B sine C, ठीक है। तो ये हम रिजल्ट याद रखेंगे क्योंकि इसका एप्लीकेशन हम डायरेक्टली करेंगे क्वेश्चन सॉल्विंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग में, ठीक है। चलिए दूसरी आइडेंटिटी देखते हैं, सेकेंड आइडेंटिटी। सेकेंड आइडेंटिटी है हमारे पास cos of two A plus cos of two B plus cos of two C is equal to हो जाता है minus one minus four cos A cos B cos C, ठीक है। आइए इसको भी प्रूफ कर लेते हैं। प्रूफ करने के लिए देखिए एक बड़ा स्टैंडर्ड प्रोसीजर है, ठीक है। आपको धीरे-धीरे ये बात समझ में आ जाएगी कि हम अक्सर ऐसे questions के लिए क्या कर रहे हैं। तो cos 2a को मैं फिलहाल वैसे ही छोड़ देता हूं, ठीक है। और यहां पे cos 2b plus cos 2c, तो इसमें cos c plus cos d वाला फॉर्मूला यूज कर लेते हैं। तो क्या होता है 2 cos c plus d by two, तो यहां पे बन जाएगा b plus c, ठीक है, और into cos of c minus d by two, तो ये बन जाएगा b minus c, ठीक है। Cos 2a को सिंस मैं चाह रहा हूं कि यहां पे cos of b plus c आप करिएगा तो ये माइनस cos a बन जाएगा। थोड़ी देर पहले आइडेंटिटी हमने पढ़ी थी, तो cos a का टर्म हम चाहते हैं यहाँ पे, तो इसको मैं लिख रहा हूं two cos square a minus one. Cos two a को हम लिख सकते हैं ना two cos square a minus one, तो माइनस वन मैं पहले लिख रहा हूं और प्लस टू कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। यहां पे ये हमारे पास बन जाएगा माइनस कॉस ए, तो ये बन गया माइनस टू कॉस ए, क्योंकि cos b plus c is equal to minus cos a होता है, और into cos b minus c. अब इन दोनों टर्म्स में से मैं टू कॉस ए कॉमन ले सकता हूं, ठीक है। तो ये बन गया minus one plus two cos a common, फिर ब्रैकेट में हमारे पास बनेगा cos a minus cos of b minus c, ठीक है।
Cos A को, सिंस ए की वैल्यू हम लोग हम लोग लिख सकते हैं pi minus b plus c, तो cos of A is equal to हो जाएगा cos of pi minus b plus c. Cos of pi minus theta minus cos theta हो जाता है, तो ये हो गया minus one plus, in fact यहां पे ये बनता minus cos b plus c, ये बनता ना minus cos b plus c, तो उसका माइनस साइन मैं बाहर निकाल देता हूं, ये बन जाएगा टू कॉस ए, यहां पे आपके पास बन गया cos of b plus c plus cos of b minus c, ठीक है। ये बन गया cos of b plus c plus cos of b minus c, इसकी वैल्यू क्या हो जाती है टू cos a cos b, तो यहां पे हमारे पास वैल्यू बन गई minus one minus two cos A, और ये हो गया आपके पास two cos A, sorry two cos B cos C, ठीक है। सिंप्लीफाई करने के बाद देखिए हमारा रिजल्ट आ गया minus one minus four times of cos A cos B cos C, that is equal to R H S, ठीक है। तो ये भी हमारे पास एक इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है। कुछ इंपॉर्टेंट आइडेंटिटीज हमारे फॉर्मूले से भी आ जाएंगी। कैसे? तो याद करिए हमने tan A plus B plus C का फॉर्मूला लिखा था, tan A plus B plus C का। ये क्या हो जाता है हमारे पास, summation tan A minus product tan A upon one minus of summation tan A tan B। ये फॉर्मूला हमने पढ़ा था, ठीक है, tan B, ठीक है। अब अगर since A plus B plus C is equal to pi है triangle में, तो ये बन गया tan pi। Tan pi की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो अगर a plus B plus C है तो ये आर एच एस हम एल एच एस हमारा क्या हो जाएगा, जीरो। अब आर एच एस को जीरो होने के लिए क्लियरली हमारा न्यूमरेटर जीरो होना चाहिए, तो न्यूमरेटर जीरो होगा तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, summation tan A is equal to product tan A। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Relation है triangle के लिए, ठीक है। तो हमारे पास नेक्स्ट जो रिजल्ट आ गया और जिसे हमें याद रखना है वो ये है कि if a plus b plus c is equal to pi, pi या फिर पाई क्या, पाई का कोई भी मल्टीपल ले लीजिए, पाई का कोई भी मल्टीपल लीजिएगा तो tan of any multiple of pi will be zero. तो ये अगर एन पाई भी होता है तो भी ये रिजल्ट हमारे पास ट्रू है, यानी triangle के लिए तो ट्रू है ही, triangle के अलावा भी अगर तीन एंगल्स का सम मल्टीपल ऑफ पाई होता है, चाहे वो 180 डिग्री हो, चाहे 360 डिग्री हो, चाहे 720 डिग्री हो, चाहे कुछ भी हो, मल्टीपल ऑफ पाई अगर आएगा तो हम ये रिजल्ट लिख सकते हैं। और रिजल्ट क्या है, रिजल्ट ये है कि हमारे पास summation Tan A is equal to product tan A हो जाएगा। यानी कहने का मतलब that is tan A plus tan B plus tan C is equal to product of tan A, tan B और tan C। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है बच्चों, इसको आप तो दिमाग में बिठा लीजिए एनी हाउ। ठीक है, सिमिलरली tan के लिए हमने लिख लिया, कॉट के लिए भी हम ये बा, ये बात कह सकते हैं कि यहीं पे हम चाहें तो कॉट के लिए बता सकते हैं। कैसे? तो इधर tan A tan B tan C को इधर लाके डिवाइड कर दो, ठीक है, tan A tan B tan C को आरएचएस में लाके डिवाइड कर दो, तो यहाँ पे देखोगे तो tan A upon tan A tan B tan C बनेगा, tan A tan A cut जाएगा, one upon tan B tan C बचेगा। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूं? इस पूरे टर्म को एलएचएस में लाके डिवाइड कर दो, तो इसके नीचे tan A into tan B into tan C आएगा, tan A tan A cut जाएगा तो one upon tan B tan C बचेगा, और tan B into tan C, one upon tan B into tan C क्या हो जाएगा, cot B into cot C। तो यहां से इसी से हम एक और रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो ये तो हमारे पास रिजल्ट आ गया, इसको हम याद रखेंगे। रिजल्ट को मैं ऐसे घेर देता हूं ताकि आपको याद रखने में परेशानी ना हो। ठीक है, so this is one result, आप नोट डाउन जरूर कर लीजिए इसे। फिर यहीं से हमारे पास एक और रिजल्ट आ जाता है, और रिजल्ट क्या आ जाएगा कि इस बार cot A cot B plus cot B cot C plus cot C cot A, ये वैल्यू कितनी होगी, वन हो जाएगी। या फिर हम चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, summation cot A cot B is equal to one. तो अगर tan वाला रिजल्ट आपको याद रहेगा तो ये वाला रिजल्ट तो अपने आप ही याद रहेगा। ठीक है, तरीका मैंने बता ही दिया है कि आपको करना कैसे, ये रिजल्ट लाना कैसे है। बस इधर से आरएचएस में जितने भी टर्म्स हैं उसको ले आके एलएचएस में डिवाइड कर दीजिए, अपने आप आपका रिजल्ट आ जाएगा। हाफ एंगल के बारे में अगर बात करें, ठीक है, हाफ एंगल के बारे में अगर बात करें तो since A plus B plus C is equal to pi है, तो अगेन आप अगर फॉर्मूला लिखेगा कॉट के बारे में, चलिए इस बार कॉट से हम शुरू करते हैं, है ना, cot of A by two plus B by two plus C by two, है ना। तो अगेन ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, summation cot A by two minus product cot A by two upon one minus summation cot A by two cot B by two. ठीक है, क्लियर है ये बात। अब देखिए ध्यान से, अगर a plus B plus C pi है, if a plus B plus C, triangle के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं तो हम लोग अपने आप को triangle तक ही रेस्ट्रिक्ट करेंगे। तो if a plus B plus C is pi, ठीक है, तो a by a plus b plus c by two pi by two हो जाएगा। तो cot of pi by two, cot of pi by two क्या हो जाएगा, cos pi by two upon sine pi by two. Cos pi by two की वैल्यू जीरो होती है और साइन पाई बाई टू की वैल्यू वन होती है, तो यानी ये वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। ठीक है, तो अगर इसको जीरो होना है तो क्लियरली इसका न्यूमरेटर जीरो होना चाहिए। तो यानी यहां से जो आपके पास रिजल्ट आया वो रिजल्ट ये आ जाएगा कि summation cot of A by two is equal to product cot A by two. ठीक है, तो ये आपके पास रिजल्ट आ गया। यानी कहने का मतलब कि आप अगर इसको खोल के लिखना चाहें तो ये रिजल्ट हो जाएगा cot A by two plus cot B by two plus cot C by two is equal to cot A by two into cot B by two into cot C by two. ठीक है, ये रिजल्ट आ गया। अब इसको tan में अगर आप कन्वर्ट करना चाहें तो वापस से जो हमने पिछले एग्जाम्पल में यानी पिछले रिजल्ट में tan के साथ किया था वही सेम यहाँ पे कॉट के साथ कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इधर से आरएचएस में जितने भी कॉट्स हैं, जितने भी टर्म्स हैं, उसको लाके एलएचएस में डिवाइड कर देंगे। तो यहां बनेगा cot A by two upon cot A by two cot B by two cot C by two. Cot A by two cot A by two cut गया, तो ये one upon cot B by two cot C by two बचेगा। तो one upon cot B by two into cot C by two मिलके क्या बन जाएगा, tan B by two into tan C by two. यानी यहां से हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा, यहां से हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा कि tan A by two tan B by two plus tan B by two tan C by two plus tan C by two tan A by two. ये वैल्यू हमारे पास क्या बनेगी, वन बन जाएगी। या फिर हम इसको समेशन के फॉर्म में लिखना चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं कि summation tan A by two tan B by two is equal to क्या हो गया, वन। ठीक है, सो ये हमारे पास रिजल्ट हो गया। क्लियर है? तो ये चार रिजल्ट हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट हैं और हमारे लिए काफी काम आते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग में। ठीक है, तो चलिए ये रिजल्ट हमने देखा, तरीका देखा कि किस तरीके से ये रिजल्ट्स प्रूव करते हैं। तो ज्यादा रिजल्ट पे ना फोकस करके हम सीधे यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग पे आते हैं, क्योंकि प्रॉब्लम सॉल्विंग से हम काफी सारी चीजें यहाँ पे बहुत क्लियर कर सकते हैं कि triangle में जब आइडेंटिटीज के बारे में बात करनी हो तो हमें किस तरीके से अप्रोच करना चाहिए। तो आइए प्रॉब्लम से शुरुआत करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास सवाल जो दिया हुआ है कि if tan 2a plus tan 2b plus tan 2c is equal to tan 2a into tan 2b into tan 2c, then number of possible values of cos a plus b plus c. देखिए ये तो वो वाला रिजल्ट हो गया कि हमारे पास दिया हुआ है summation tan 2a is equal to product tan 2a, और हमने ये देखा था कि ये रिजल्ट तभी ट्रू होता है जब 2a plus 2b plus 2c multiple of pi हो जाए, यानी क्लियरली यहाँ से हमारे पास जो रिजल्ट बनेगा वो ये बन जाएगा कि twice of a plus twice of b plus twice of c is equal to n pi. यानी हम देखें यहाँ से तो a plus b plus c की वैल्यू क्या बनेगी, a plus b plus c की वैल्यू बन जाएगी n पाई अपॉन टू। अब ये n पाई अपॉन टू है तो n की वैल्यू अलग-अलग हो सकती है। मान लीजिए n वन हुआ तो ये पाई बाई टू आएगा, यानी odd multiple of pi by two. n two हुआ तो ये पाई बन जाएगा, यानी मल्टीपल ऑफ पाई। N फोर हुआ तो ये टू पाई बन जाएगा, यानी मल्टीपल ऑफ टू पाई। तो यानी यहाँ से तीन पॉसिबिलिटीज हैं, ये n की अलग-अलग वैल्यू के करस्पॉन्डिंग हमारे पास तीन पॉसिबिलिटीज हैं। क्या अगर हमारे पास n ऑफ द फॉर्म, ठीक है, यानी इसमें n के अलग-अलग वैल्यू के करस्पॉन्डिंग देख रहे हैं, तो ये पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि n अगर आपका, n अगर आपका ऑड मल्टीपल हो, मतलब ऑड नंबर हो, अगर n is equal to two k plus one का फॉर्म हो, ठीक है, तो इस केस में हमारे पास a plus b plus c ये odd multiple of pi by two बनेगा, ठीक है, क्या ये odd multiple of pi by two बनेगा। अगर n की वैल्यू टू, अ, टू के के फॉर्म में हो, जहाँ k is an odd number, ये याद रखिए k क्या है यहाँ पे, ऑड नंबर है, ठीक है, तो इस केस में हमारे पास a plus b plus c is equal to k pi का फॉर्म बन गया, यानी मल्टीपल ऑफ पाई। और अगर n की वैल्यू फोर के के टर्म्स में हो, जहाँ k is an odd number, यानी मल्टीपल ऑफ फोर, तो इस केस में आपके पास a plus b plus c जो बन जाएगा ये मल्टीपल ऑफ टू पाई बन जाएगा, ठीक है, this will be multiple of two pi. तो यानी यहाँ तीन पॉसिबिलिटीज बन रही हैं। अगर आपके पास a plus b plus c odd multiple of pi by two है, तो odd multiple of pi by two के लिए कॉस की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो, ठीक है। हमें निकालना था cos of a plus b plus c की कितनी पॉसिबल वैल्यूज हो सकती हैं, तो ये वैल्यू हो जाएगी जीरो, ठीक है, जब a plus b plus c किस फॉर्म में हो, two k plus one pi by two के फॉर्म में हो, यानी ये तब होगा जब a plus b plus c is of the form of two k plus one pi by two, यानी odd multiple of pi by two.
अगर ये ऑड मल्टीपल ऑफ पाई हुआ तो ऑड मल्टीपल ऑफ पाई के लिए कॉस की वैल्यू माइनस वन होती है, तो ये वैल्यू हो जाएगी माइनस वन कब? जब आपका a plus b plus c odd multiple of pi हो जाए। आप चाहें तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए इस तरीके से लिख सकते हैं कि टू के प्लस, चलिए आप ठीक है, इसमें समझने समझने वाली तो सारी बातें हमें क्लियर हैं ही, अदरवाइज आप इसको फोर के प्लस टू का फॉर्म भी लिख सकते थे। इसको फोर के प्लस टू का फॉर्म लिख सकते थे कि यानी n is equal to four k plus two. चलिए वो ज्यादा अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा कि अगर n आपका फोर के प्लस टू का फॉर्म है, ठीक है, तो इस केस में a plus b plus c जो आएगा वो टू के प्लस वन पाई का फॉर्म आ जाएगा, यानी ऑड मल्टीपल ऑफ पाई। तो यहाँ ये माइनस वन वैल्यू हो जाएगी when a plus b plus c is an odd multiple of pi. और अगर इवन मल्टीपल ऑफ पाई हुआ तो उस केस में वैल्यू हमारे पास वन आ जाएगी, यानी ये तब पॉसिबल है जब a plus b plus c की वैल्यू टू के पाई के फॉर्म में है, यानी इवन मल्टीपल ऑफ पाई। तो यानी इस कॉस की कितनी पॉसिबल वैल्यूज हुई? तीन। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहां से? थ्री। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, show that b plus c minus a plus sine of b plus c minus a plus sine of c plus a minus b plus sine of a plus b minus c is equal to four sine a sine b sine c. और गिवन है हमारे पास a plus b plus c is equal to pi. ठीक है, हमारे पास क्या गिवन है? A plus b plus c is equal to pi. तो आइए देखते हैं, यहां से b प्लस सी को क्या हम पाई माइनस ए लिख सकते हैं? ध्यान से देखिए, ये जो b प्लस सी है, इसको मैं दूसरे कलर से लिख लेता हूं, ये b प्लस सी है, क्या हम इसको पाई माइनस ए लिख सकते हैं? तो ये बन जाएगा sine of pi minus two a, यानी एल एच एस से शुरुआत करते हैं तो ये बन गया sine of pi minus two a. फिर सिमिलरली ये बन जाएगा sine of pi minus two b, है ना, और ये बन जाएगा sine of pi minus two c. ठीक है, sine of pi minus theta sine theta ही हो जाता है, तो यानी ये बन गया sine two a plus sine two b and plus sine two c. ठीक है, और अभी अभी हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी कि triangle में sine two a plus sine two b plus sine two c की वैल्यू कितनी हो जाती है? Four sine a sine b sine c. ठीक है, so this is equal to our R H S, यही हमें प्रूव करना था। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, show that sine two a plus sine two b minus sine two c is equal to four cos A cos B sine C. यहां पे भी कंडीशन हमारे पास वही दिया हुआ है, a plus b plus c is equal to pi. ठीक है, प्रूफ करने का जैसे पहले के क्वेश्चन में प्रूफ किया था, सेम उसी तरीके से प्रूफ करेंगे हम लोग। यहां से हम एलएचएस से शुरुआत करते हैं। ठीक है, साइन टू ए को फॉर द टाइम बीइंग वैसे ही छोड़ देते हैं, और इसमें sine C minus sine D का फॉर्मूला लगा देते हैं। तो sine C minus sine D क्या हो जाता है? Two cos C plus D by two, यानी इस केस में two B plus two C by two यानी बी प्लस सी, और into sine two B minus two C by two यानी बी माइनस सी, ठीक है। साइन टू ए को मैं लिख देता हूं two sine A cos A, ठीक है। अच्छा, ये b प्लस सी हमारा पाई माइनस ए हो जाएगा, तो cos of pi minus A minus cos A हो जाता है, तो यहां बन गया minus of two cos A sine of B minus C, ठीक है। अब इन दोनों में से कॉमन क्या हो सकता है? टू कॉस ए कॉमन, तो टू कॉस ए हमने कॉमन निकाल लिया। यहां पे बचता हमारे पास साइन ए और यहां है हमारे पास minus of sine B minus C, ठीक है। अब ए को हम क्या लिख सकते हैं? Pi minus of B plus C, तो sine of pi minus B plus C ये बन जाएगा साइन बी प्लस सी, यानी साइन ए के बदले में हम क्या लिख सकते हैं? Sine of B plus C, ठीक है। ये बन जाएगा टू कॉस ए, यहां बन गया हमारे पास sine of B plus C and minus sine of B minus C, ठीक है। इसको एक्सपैंड करेंगे sine of B plus C को, तो फॉर्मूला हमारा बन जाएगा two sine A cos B plus two cos A sine, sorry sine B plus C है ना, तो sine B cos C plus cos B sine C, यहां से बनेगा sine B cos C minus cos B sine C. तो आप देखिएगा तो ये फाइनली इसको एक्सपैंड करके लिखेंगे तो यहां पे फाइनली इसको एक्सपैंड करने के बाद एक टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा। चलिए for the sake of convenience मैं लिख ही देता हूं, ये बन जाएगा हमारे पास sine B cos C plus cos B sine C, है ना, और यहां से बना minus sine B cos C and plus cos B sine C, ठीक है क्या। या फिर आप यहां भी sine C minus sine D का फॉर्मूला यूज कर सकते थे, वो भी आप कर सकते थे, तो वहां से भी आपके पास वही रिजल्ट आता two cos B sine C. तो यहां से two cos B sine C और यहां से टू कॉस ए पहले से ही था, तो ये बन जाएगा four cos A cos B sine C, ठीक है, and this is equal to R R H S. Simple है, तरीका आपको समझ में आ रहा है कि इस तरीके से triangle की आइडेंटिटीज के क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है हमें, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास show that cos two A plus cos two B minus cos two C is equal to one minus four sine A sine B cos C. देखिए सिमिलर क्वेश्चन हमने पिछले वाले सवाल में किया था, ये सवाल मैं ये आपसे बोलूँगा कि वीडियो पॉज करके और इसको पहले खुद से करिए, क्योंकि अब आपको एग्जैक्टली नॉलेज हो गया है कि ऐसे questions को हम लोग अप्रोच कैसे करते हैं, ठीक है। और वापस से आके आप कंपेयर कीजिए कि आपने जो सोल्यूशन किया है क्या वो सही तरीका है सोल्यूशन करने का कि नहीं। आंसर तो आपको पता ही है कि आरएचएस में आपके पास ये दिया हुआ है तो आपको LHS is equal to RHS proof करना है। बस आप स्टेप्स देखिएगा कि स्टेप्स आपने सही से किए कि नहीं, ठीक है। आप ये भी सोच सकते हैं कि ऐसे क्वेश्चन जेई में तो अब आएँगे नहीं, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस करने का हमारे नॉलेज में काफी अच्छा इंप्रूवमेंट होता है। इससे क्या होता है कि हमें स्टेप्स की निटिग्रिटी और वर्किंग अराउंड कैसे करते हैं किसी सोल्यूशन तक पहुँचने के लिए, वो बहुत अच्छी तरीके से क्लियर होता है, ठीक है। तो ऐसे questions करना बहुत जरूरी है हमारे लिए। चलिए शुरुआत करते हैं हम यहां से two cos A, cos two A sorry, और यहां पे है cos two B minus cos two C. तो यहां पे हम फॉर्मूला लगा देते हैं cos C minus cos D का। तो cos C minus cos D का फॉर्मूला क्या होता है, two sine C plus D by two, तो यहां से आ जाएगा B plus C into sine C minus D by two, D minus C by two, तो ये बन जाएगा two C minus two B by two, यानी सी माइनस बी, ठीक है। फिर यहां से मैं cos 2a को, सिंस यहां sine of B plus C है तो पहले इसको हम थोड़ा सा लिख लेते हैं, b plus c pi minus a हो जाएगा, तो ये बन गया टू साइन ए, है ना, और यहां पे साइन सी माइनस बी, ठीक है क्या। तो यहां साइन के टर्म्स हैं, तो मैं ये चाहूंगा कि ये कॉस वाला जो टर्म है ये भी साइन में, कॉस टू ए वाला जो टर्म है ये भी साइन में ही कन्वर्ट हो, तो इसको हम फॉर्मूले से लिख सकते हैं one minus two sine square A, ठीक है। समझ में आया कि इसको हमने one minus two sine square A ही क्यों लिखा, क्योंकि यहां पे हमें दिख रहा था कि साइन ए का टर्म है, ठीक है। तो ये वन रहने देते हैं, इन दोनों में से हमारे पास टू साइन ए कॉमन हो जाएगा, तो मैं क्या कर रहा हूं minus two sine A common ले ले रहा हूं। यहां पे हमारे पास बन गया sine of A minus sine of C minus B, ठीक है। फिर साइन ऑफ ए को हम sine of B plus C लिख सकते हैं, तो ये टू साइन ए, ठीक है, यहां पे बन गया हमारे पास sine of B plus C minus sine of C minus B. फिर हम यहां से कौन सा फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, sine C minus sine D, या फिर अभी तक आप ये समझ चुके होंगे कि sine of B plus C, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sine of C plus B minus sine of C minus B, two cos C sine B हो जाता है, ठीक है। तो या तो आप sine C minus sine D वाला फॉर्मूला लिख लीजिए, तो sine C minus sine D क्या हो जाता है, टू कॉस इन दोनों एंगल्स का sum divided by two, two, तो इन दोनों एंगल्स का सम करोगे और डिवाइडेड बाई टू करोगे तो सी बच जाएगा। ये बन गया टू साइन ए और यहां ब्रैकेट में बन गया two cos दोनों का सम डिवाइडेड बाई टू यानी सी इंटू साइन दोनों का डिफरेंस डिवाइडेड बाई टू तो ये बन जाएगा बी। फाइनली आप देखिए जो हमें रिजल्ट निकालना था वो रिजल्ट हम प्रूफ कर चुके हैं, यहाँ ए रह गया है, तो ये बन जाएगा टू टू मिलके फोर, फिर यहाँ बन गया साइन ए, यहाँ बन गया साइन बी और इंटू कॉस सी। देखिए यही हमें प्रूफ करना था, तो it is equal to R H S आ गया। ठीक है, नेक्स्ट अगला सवाल है हमारे पास, if a plus b plus c is equal to pi, prove that sine square a plus sine square b minus sine square c is equal to two sine A sine B cos C. ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं हम एल एच एस से। एल एच एस में हमारे पास है साइन स्क्वायर ए और इन दोनों को sine square B minus sine square C, अगर आपको फॉर्मूला याद हो तो sine square B minus sine square C को हम लोग लिख सकते हैं sine of B plus C और into sine of B minus C. अब देखिएगा कि यहाँ पे ये जो सवाल हम कर रहे हैं इसमें जो पिछले क्लासेस में फॉर्मूले हमने पढ़े थे उनका कितना ज्यादा एप्लीकेशन है। तो ट्रिग्नोमेट्री में कॉन्फिडेंस लाने का जो बेस्ट तरीका होता है वो ये है कि आपको फॉर्मूले याद रहने चाहिए। जब फॉर्मूले याद रहते हैं तो अपने आप ट्रिग्नोमेट्री में कॉन्फिडेंस बन जाता है। लेकिन इनिशियली में अगर आपसे फॉर्मूले याद नहीं होते हैं तो घबराइए नहीं। ट्रिग्नोमेट्री एक ऐसा चैप्टर है जो धीरे-धीरे आप पे ग्रो होता है, यानी आप कंटिन्यूअसली इसके सवाल करते जाइए। फॉर्मूले आपको तभी याद रहेंगे जब उन फॉर्मूलों को आप क्वेश्चंस में यूज करेंगे। ठीक है, अगर सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले याद किए आपने तो वो आपके लिए उतना हेल्पफुल नहीं होगा एज कंपेयर टू कि आप फॉर्मूले याद करिए, उनको प्रॉब्लम में अप्लाई कीजिए, तो फिर वो फॉर्मूले आपके दिमाग में एकदम पक्की जगह बना के रख लेंगे। ठीक है, ऑलराइट, तो यहां से हमारे पास आ गया sine square A, sine of B plus C को साइन ए हम लिख सकते हैं, तो इसके बदले में हम साइन ए लिख लेते हैं और इनटू हमारे पास हो गया sine of B minus C. दोनों एक्सप्रेशंस में से साइन ए कॉमन आ जाएगा, तो साइन ए कॉमन निकाल के हमने बाहर कर लिया और अंदर हमारे पास बच गया sine of A plus sine of B minus C. और साइन ऑफ ए को अब तो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि साइन ऑफ ए को हम लोग क्या लिखने वाले हैं, sine of B plus C. तो sine of B plus C लिखा और plus sine of B minus C लिखा, ठीक है, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो अब तक अब आप सारी चीजें समझ चुके होंगे कि यहां पे ये वैल्यू हो जाएगी टू साइन ए यानी two sine B cos C. Simplify किया तो ये देखिए जो आर एच एस में हमें प्रूफ करना था वो आ गया two sine A sine B and cos C. ठीक है, this is equal to R H S.
Clear है? ऑलराइट, अगले सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, prove that sine square A by two plus sine square B by two minus sine square C by two is equal to this. ठीक है, यहाँ पे भी आपको ये क्लैरिटी आ ही गई होगी कि ये almost similar to what we have solved in the previous question, है ना। तो यहाँ से sine square A by two को फॉर द टाइम बीइंग मैं वैसे ही रखता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे वापस से आप देखिए sine square B by two minus sine square C by two, तो sine square A minus sine square B का फॉर्म है, तो फॉर्मूले के हिसाब से ये बन जाएगा sine of B plus C by two into, या फिर आप इसको अलग-अलग भी लिख, लिख के रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, B by two plus C by two ultimately वो वही बनेगा, ठीक है, B by two plus C by two और into sine of B by two minus C by two, ठीक है। अब यहाँ से ध्यान दीजिए, ये वाले टर्म पे हम पहले फोकस करेंगे, इस टर्म पे फोकस करने से पहले। Sine of B plus C by two, B plus C by two को हम लिख सकते हैं pi by two minus A by two, तो sine of pi by two minus A by two क्या हो जाता है, cos of A by two, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास जो टर्म बन गया वो हो गया cos of A by two और into sine of B by two minus C by two, ठीक है क्या। अच्छा, अब यहाँ पे अगर cos of A by two है तो मैं यहाँ साइन क्यों चाहूँगा, यहाँ पे भी मैं चाहूँगा कि कॉस वाला टर्म हो, तो इसलिए यहाँ पे इसको मैं one minus cos square A by two लिख देता हूँ, ठीक है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से हम लोग मैनिपुलेशन कर रहे हैं to get to the solution, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास वन माइनस, इन दोनों में से clearly cos of A by two common आ जाएगा, तो cos of A by two common ले ले रहे हैं, यहाँ एक कॉस ए बाई टू बच जाएगा और यहाँ बचेगा minus of sine B by two minus C by two. Clear है? Cos of A by two को सबसे शुरुआत में ही हमने देखा था कि cos of A by two को, ए को हम क्या लिख सकते हैं, pi minus B plus C, तो cos of A by two हो जाएगा pi by two minus of B plus C by two, तो cos of pi by two minus theta हो जाता है साइन थीटा, तो ये बन गया one minus cos of A by two, इसको हम लोग लिख सकते हैं sine of B plus C by two, है ना, और minus sine of B minus C by two, है ना। अब यहाँ से हम आगे की कहानी बहुत आसानी से कर सकते हैं, तो ये cos of A by two यहाँ रहेगा ही, sine B plus C by two minus sine B minus C by two बन जाएगा आपके पास two cos B by two sine C by two, ठीक है। सिंप्लीफाई किया फाइनली, तो जो हमें आर एच एस में चाहिए था वो मिल जाएगा, ये बन जाएगा minus two cos A by two cos B by two और into sine C by two, and this is what we needed to prove. So this is equal to RHS. ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। काफी सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इस पूरे सेगमेंट में theory पार्ट कम और प्रॉब्लम के थ्रू theory समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसीलिए मैं इसमें काफी सारे एग्जाम्पल्स ले रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास a plus b plus c is equal to two s. अब देखिए यहाँ पे पाई जैसा कोई टर्म नहीं दिया हुआ है, ठीक है, ये s कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, तो इसलिए जो हमें आंसर, अ, क्वेश्चन में भी दिया हुआ है वहां s involve है, ना कि पाई जैसा कोई टर्म इन्वॉल्व है। तो हम जो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है उसी इंफॉर्मेशन को यूज करेंगे। तो इंफॉर्मेशन में हमारे पास दिया हुआ है a plus b plus c is equal to two s और हम इसी को यूज करेंगे। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं हम LHS से। तो हमारे पास LHS में दिया हुआ है sine of s minus a into sine of s minus b and plus sine of s into sine of s minus c. अगर यहां पे 2 रहता तो 2 sin a into sin b का फॉर्मूला हम यूज कर सकते थे और यहां पे भी 2 sin a into sin b का फॉर्मूला यूज कर सकते थे, है ना। तो एक काम करते हैं, 2 नहीं दिया हुआ है तो हम मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं। तो ये 2 से डिवाइड किया और 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये बन जाएगा 2 sin s minus a sin s minus b and plus 2 sin s और sin, सॉरी c लिख दिया मैंने, s and sin s minus c। ठीक है क्या? 2 sin a sin b, बताइए फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास? 2 sin a sin b होता है cos of cos of a minus b minus cos of a plus b। तो यहां पे a के बदले में s minus a और b के बदले में s minus b दिया हुआ है, तो cos of दोनों एंगल्स का डिफरेंस, ठीक है, तो s minus a minus of s minus b करिएगा तो ये b minus a बच जाएगा, ठीक है, and minus cos of दोनों एंगल्स का सम, तो 2s minus a plus b, ठीक है, प्लस यहां से हम देखें तो वापस से 2 sin c sin d वाला फॉर्मूला यूज कर लेंगे, तो ये बन जाएगा cos of दोनों एंगल्स का डिफरेंस, तो यहां c बचेगा, और माइनस cos of दोनों एंगल्स का सम, तो 2s minus c, ठीक है। चलिए अब यहां पे देखते हैं one by two cos of b minus c, यहां रहने देते हैं b minus a, cos of b minus a रहने देते हैं। अच्छा यहां पे देखिए Two s minus a plus b, बताइए तो यहाँ से two s minus a plus b कितना होगा? सिंस हमें पता है कि two s is equal to a plus b plus c है, तो two s minus a plus b is equal to कितना हो जाएगा हमारे पास? सी बन जाएगा, बिल्कुल, है ना। तो यहाँ पे ये हो गया minus cos c and plus cos c, ठीक है। और यहाँ पे है minus cos of two s minus c कितना हो जाएगा? टू एस माइनस सी हमारे पास ए प्लस बी बन जाएगा, है ना। तो ये टर्म तो हो गया कैंसिल, ठीक है। और यहाँ से हमारे पास बन गया one by two cos of b minus a minus cos of, इसको ए प्लस बी लिखें चाहे बी प्लस ए लिखें, एक ही बात है। तो cos of b minus a minus cos of b plus a क्या हो जाएगा हमारे पास? Two sine b sine a. तो ये बन गया हाफ और यहाँ पे बन गया two sine b sine a. ये टू और ये टू कैंसिल, और जो रिजल्ट चाहिए था हमारे पास sine A into sine B, जो आर एच एस में हमें प्रूव करना था वो आ चुका है, और हेंस आर ये हमारा सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। ऑलराइट, अगला सवाल देखते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल है एक, और यहाँ से आपको काफी सारी चीजें सीखने को मिलेंगी, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। देखने से ये कहीं से भी आपको नहीं लगेगा कि इसमें कहीं से भी ट्रिग्नोमेट्री इन्वॉल्व है, क्योंकि आपके पास रिजल्ट दिया हुआ है x plus y plus z is equal to x y z, और आपको प्रूफ करना है ये वाला रिजल्ट। तो यहाँ से कहीं से भी आपको नहीं लगेगा कि यहाँ ट्रिग्नोमेट्री इन्वॉल्व है। और यहाँ पे क्लियरली एक और चीज मेंशन होनी चाहिए कि x, y और z ये तीनों क्या हैं? रियल वैल्यूज हैं, ठीक है। ये तीनों क्या हैं? रियल वैल्यूज हैं। तो यहाँ से देखिए, अगर मैं मान लूँ let x is equal to tan a, ठीक है, y is equal to tan b and z is equal to tan c, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अगर ये नहीं समझ में आया तो आपको हो सकता है आगे जाके आप मिस्टेक करने के आपके चांसेस बढ़ जाएँगे। यहाँ पे x y z real numbers दिया हुआ था, इसीलिए हमने x को tan a, y को tan b और z को tan c लिया है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं जो tan का रेंज होता है, यानी tan जो वैल्यूज अज्यूम कर सकता है, याद करिए ग्राफ में हमने ये बात पढ़ी थी, tan जो वैल्यूज अज्यूम कर सकता है वो माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी, यानी कोई भी रियल नंबर अज्यूम कर सकता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे x y z रियल दिए हुए हैं तो यहाँ पे हम x को tan a, tan b, tan c आराम से सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं।
अगर यहीं पे एक्स वाई जेड रियल होते तो हम x को साइन ए, वाई को साइन बी और z को साइन सी नहीं अज्यूम कर पाते। क्यों? क्योंकि साइन का जो रेंज होता है वो सिर्फ माइनस वन से वन के बीच में होता है। यानी अगर आप x को साइन ए के बराबर रखते हो तो यानी आप ये रेस्ट्रिक्ट कर रहे हो कि x जो वैल्यूज अज्यूम करेगा वो सिर्फ माइनस वन से वन के बीच में ही अज्यूम करेगा। लेकिन ऐसी बात तो है नहीं, क्योंकि क्वेश्चन में तो हमें दिया हुआ है कि x y z सारे रियल नंबर्स हैं, यानी कोई भी रियल वैल्यू अज्यूम कर सकते हैं। समझ में आई बात? तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो जब भी आप इस तरह का कोई सब्स्टिट्यूशन करो तो वहां पे देख लो कि क्वेश्चन में आपके पास x का रेंज क्या दिया हुआ है, तो उसके करस्पॉन्डिंग सब्स्टिट्यूशन आप जो करोगे वो सब्स्टिट्यूशन का रेंज भी वही होना चाहिए। यानी अगर यहां से x का रेंज r दिया हुआ है तो आप tan या कॉट ही अज्यूम कर पाओगे, क्योंकि tan और कॉट का ही जो रेंज होता है वो क्या होता है, r होता है। अगर मान लीजिए यहां पे x का रेंज माइनस वन से वन तक दिया होता, ठीक है, माइनस वन से वन तक दिया होता, तो आप साइन ए अज्यूम कर सकते थे अगर वो आपको हेल्प करता है सवाल करने में तो। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, गांठ बांध करके एकदम याद कर लीजिए इसको, क्योंकि ऐसे मिस्टेक्स क्वेश्चन में आपसे होने की संभावना रहेगी अगर ये एक्सप्लेनेशन आपको नहीं पता है तो। ठीक है, ऑलराइट। तो जब हमने x को tan a, y को tan b और z को tan c अज्यूम किया, तो यहां पे दिया हुआ है x plus y plus z is equal to x into y into z, यानी आपके पास लिखा हुआ है summation tan a is equal to product tan a। जो कंडीशन दिया हुआ है आपके क्वेश्चन में, उस कंडीशन से क्लियरली हम लिख सकते हैं कि this condition implies to summation tan A is equal to product tan A। अब अगर summation tan A is equal to product tan A है तो इसका कंक्लूजन क्या होगा? इसका कंक्लूजन ये होगा कि a plus b plus c multiple of pi है। देखिए यहां पे भी आप एक मिस्टेक कर सकते हो, मिस्टेक ये कर सकते हो कि summation tan A is equal to product tan A है और आपसे पूछेगा कि which of the following is absolutely true और which of the following is always true. तो उस केस में a plus b plus c is equal to pi ये ट्रू होगा, लेकिन ऑलवेज ट्रू होगा क्योंकि a plus b plus c की सिर्फ वैल्यू पाई ही नहीं हो सकती है, टू पाई भी हो सकती है, थ्री पाई भी हो सकती है। समझ रहे हो आप? तो मतलब आपको ये ध्यान में रखना है कि summation tan A is equal to product tan A अगर है, इसमें एक जेई बहुत पहले एक सवाल पूछ भी चुका है, मैं जस्ट आपको रिकैप करवा देता हूं। क्वेश्चन में कुछ इसी तरीके का इंफॉर्मेशन दिया हुआ था कि summation tan A is equal to product tan A, ठीक है, और आपसे पूछा हुआ था कि ये चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इन चार स्टेटमेंट्स में से कौन सा एब्सोल्युटली ट्रू है। तो यहां पे summation tan A is equal to product tan A दिया हुआ था और एक स्टेटमेंट दिया हुआ था कि A B C A B C are angles of a triangle, angles of a triangle. तो देखिए, सिंस अब हम ये बात जानते हैं कि summation tan A is equal to product tan A के लिए a plus b plus c is equal to 180 degree is one of the condition, it is not the only condition. आपका a plus b plus c 180 के बदले में 360 भी हो सकता है, और जब a plus b plus c 360 degree हो जाएगा तो a b c triangle के एंगल नहीं रहेंगे। ये बात समझ में आई आपको? A plus b plus c की वैल्यू 720 डिग्री भी हो सकती है, यानी जब 720 डिग्री हो गई तब भी ABC आपके triangle के एंगल्स नहीं रहेंगे, ठीक है। तो ये बात आप हमेशा याद में ध्यान में रखिए। तो इस क्वेश्चन से ना सिर्फ सवाल ही हम नहीं सीख रहे हैं, बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं जो बहुत नेसेसरी हैं हमारे लॉजिक को बिल्ड करने के लिए और हमें क्वेश्चन की और ज्यादा क्लैरिटी लाने के लिए, ठीक है। तो आप अब याद रखिएगा कि जब भी summation tan A is equal to product tan A होता है तो आपके पास कंडीशन ये होगा कि a plus b plus c is a multiple of pi, सिर्फ पाई नहीं, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां से a plus b plus c is a multiple of pi आ गया। अब अगर हम इस टर्म को देखते हैं, एक टर्म को हम देखेंगे, बाकी टर्म के बारे में हम अपने आप समझ जाएंगे। एक टर्म हम यहां पे लेते हैं, चलिए ये वाला टर्म है two x upon one minus x square. X के बदले में tan A, tan A अगर हमें हमने यहां पे रखा तो ये बन गया two tan A upon one minus tan square A. और ये टर्म देखते के साथ ही आप समझ गए होंगे कि ये और कुछ नहीं बल्कि tan 2a है। तो यानी इधर आपके पास लिखा हुआ है, यानी आपको जो प्रूफ करना है वो प्रूफ ये करना है कि tan 2a, तो ये क्या हो जाएगा tan 2b और ये क्या हो जाएगा tan 2c। तो tan 2a plus tan 2b plus tan 2c is equal to tan 2a into tan 2b into tan 2c। आपको ये प्रूफ करना है। तो अगर a plus b plus c n pi है तो 2a plus 2b plus 2c कितना हो जाएगा, 2a plus 2b plus 2c, ये भी 2n पाई हो जाएगा, यानी ये स्टिल मल्टीपल ऑफ पाई रहा। तो अगर 2a plus 2b plus 2c is still a multiple of pi, यानी इसके लिए भी तो हम ये बात लिख ही सकते हैं कि summation of tan 2a is equal to product of tan 2a, है ना। यानी कहने का मतलब कि आपके पास बन गया tan 2a plus tan 2b plus tan 2c is equal to tan 2a into tan 2b और into tan 2c। अब tan 2a के बदले में हम क्या लिख सकते हैं, 2x upon one plus one minus x square, two x upon one minus x square. Tan two b के बदले में क्या लिख सकते हैं, two y upon one minus y square, और tan टू सी के बदले में क्या लिख सकते हैं, two z upon one minus z square is equal to, यहां से आपके पास हो गया two x upon one minus x square into two y upon one minus y square into two z upon one minus z square, और यही हमें प्रूव करना था, तो दिस इज नाउ प्रूव्ड। ठीक है, तो काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें सिर्फ एक सवाल से सीखने को मिली हमें। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है हमारे पास, find the value of sine 50 degree plus sine 100 degree plus sine 210 degree upon sine 25 degree into sine 50 degree into sine 105 degree. अब आपको इस क्वेश्चन को देख के पहला तो ख्याल ये आएगा कि यहां पे भी हम sine C plus sine D वाला फॉर्मूला यूज कर लेते हैं, लेकिन अगर आपको ये ट्रिग्नोमेट्री वाले, अ, रिजल्ट्स पता हैं तो फिर ये आपके लिए काफी आसान हो जाएगा। कैसे? ये triangle वाले जो रिजल्ट्स अभी हमने देखे वो आपके लिए काफी आसान हो जाएगा। कैसे? यहाँ पे अगर ये एंगल्स का सम देखो तो 50 degree plus 100 degree and plus 210 degree, ये देखिएगा तो 360 डिग्री आता है, यानी कहने का मतलब ये वैल्यू 2 पाई है, है ना। तो यानी हम ऐसा लिख सकते हैं कि twice of 25 degree plus twice of 50 degree and plus twice of 105 degree is equal to 2 pi दिया हुआ है। तो क्लियरली 25 डिग्री प्लस 50 डिग्री प्लस 105 डिग्री ये कितना है, 180 डिग्री हो जाएगा। यानी अगर मैं इसको ए मानूं, इसको बी मानूं और इसको सी मानूं तो क्लियरली हमारे पास A plus B plus C is equal to कितना है, 180 डिग्री। तो क्या मैं ये बात कह सकता हूं कि A B C are the angles of a triangle? तो अगर A B C angles of a triangle है तो हमारे पास रिजल्ट हमें पता है कि sine of two A plus sine of two B है ना, and plus sine of two C is equal to हो जाता है 4 times of sine A sine B sine C. A B C की वैल्यू को अगर आप यहां सब्सटीट्यूट कर दीजिए तो ये बन गया आपके पास sine of 50 degree plus sine of 100 degree and plus sine of 210 degree. ये इज इक्वल टू हो जाएगा आपके पास 4 sine of half of this angle that is 25 degree, A हमने 25 डिग्री माना ही है, इंटू साइन ऑफ बी की वैल्यू हमने 50 डिग्री मानी थी and into sine of 105 degree. ठीक है, इसको थोड़ा मैं इस तरफ कर देता हूं।
ठीक है, तो क्लियरली आप इसको डिवाइड कर दीजिए, आपका रिजल्ट आ गया। तो हमें निकालना था sine 50 degree plus sine 100 degree and plus sine 210 degree upon sine of 25 degree into sine of 50 degree और into sine of 105 degree. तो यहाँ पे क्या बच गया, 4 बच गया, और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the value of this expression, इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए यहाँ से डायरेक्टली हमें कुछ खास दिख नहीं रहा है, ठीक है, तो एक काम करते हैं, ये 2 पहले मैं बाहर निकाल देता हूँ। 2 अगर मैं बाहर निकाल दूँगा तो यहाँ पे अंदर में जो एक्सप्रेशन बचेगा ये बच जाएगा वन बाई टू, न्यूमरेटर जो बचेगा one by two plus sine forty degree and plus sine seventy degree and divided by आपके पास बच गया sine of 70 degree, sine of 75 degree and sine of 35 degree. अब ध्यान से देखिए, क्वेश्चन ही डिक्टेट करेगा कि हमें मेथड कौन सा यूज करना है। कैसे क्वेश्चन डिक्टेट करेगा, ध्यान दीजिए यहाँ पे ये 70 डिग्री, 75 डिग्री और 35 डिग्री तीनों का सम कितना होता है 180 डिग्री के बराबर। यानी अगर ये ए लें, ये बी लें और ये सी लें तो क्लियरली हमारे पास A plus B plus C की वैल्यू जो आ रही है 180 डिग्री, यानी these three are angles of a triangle. अब क्वेश्चन में हमें हेल्प कैसे मिलती? क्वेश्चन में हमें हेल्प इस तर-, इस तरीके से मिलती कि अगर ये ए है तो अगर हमारे न्यूमरेटर में टर्म कुछ इस तरीके से होता, न्यूमरेटर में टर्म ए के बदले में two A that is 140 degree होता, बी के बदले में two B that is 150 degree होता, है ना, एंड सी के बदले में two C that is sine 70 degree होता, तो अपने लिए बड़ा आसान हो जाता कहानी, क्योंकि फिर मैं इसको 4 टाइम्स ऑफ साइन 70 into sine 75 into sine 35 लिख देता और आंसर हमारा फिर काफी आसानी से आ जाता। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन हम बना सकते हैं। कैसे?
वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है? साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है। और क्या हम साइन थर्टी डिग्री को साइन वन फिफ्टी डिग्री लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ पे आपके पास साइन फोर्टी डिग्री दिया हुआ है, तो क्या हम साइन फोर्टी डिग्री को साइन वन फोर्टी डिग्री लिख सकते हैं? क्योंकि फोर्टी को हम लोग लिख सकते हैं one eighty minus forty, one eighty minus one forty, और sine of one eighty minus one forty sine of one forty हो जाएगा। ठीक है क्या? तो यानी अब तो हमारा काम ही बन गया। यहाँ टू पहले से था ही, इस वन बाई टू के बदले में हम लिख देते हैं साइन ऑफ 150 डिग्री, इस साइन 40 डिग्री के बदले में लिख देते हैं साइन ऑफ 140 डिग्री, और ये साइन 70 डिग्री हमारे लिए काम का था ही, तो इसको हम वैसे ही छोड़ देते हैं। ये sine of 70 degree divided by आपके पास एक्सप्रेशन है साइन 70 इंटू साइन 75 और इंटू साइन 35। अब न्यूमरेटर को triangle के आइडेंटिटी से आप क्लियरली लिख सकते हैं, ये बन जाएगा आपका फोर साइन 75, इसका आधा इंटू साइन इसका आधा डेट इज 70 और इसका आधा डेट इज साइन 35, है ना। और अपॉन यहाँ पे आपके पास आ गया जो न्यूमरेटर में था वही डिनोमिनेटर में हो जाएगा। इसको मैं रीअरेंज करके थोड़ा सा साइन 75 साइन 70 और इंटू साइन 35 लिख देता हूं, ठीक है। यानी ये सारे टर्म्स आपके क्या हो गए, कैंसिल। तो ये न्यूमरेटर के ये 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 तीनों इनसे कैंसिल हो गया, कैंसिल हो गया तो यहाँ पे बचा फोर, यहाँ पे बचा टू, तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा आपका एट। ठीक है, तो देखिए ये आइडेंटिटीज कितना हेल्प कर रही है हमें इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने में। ठीक है, आखिरी सवाल लेते हैं आज के लेक्चर का। अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और यहाँ पे काफी आ, मतलब एप्लीकेशन आपका काफी इंटरेस्टिंग हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो हम रिजल्ट यूज करेंगे उसमें थोड़ा सा क्वाड्रेटिक का भी इन्वॉल्वमेंट होगा। ठीक है, अब देखिए A B C are real numbers ये दिया हुआ है, और कंडीशन आपके पास दिया हुआ है कि A B C is equal to A plus A B C plus A plus C is equal to B. अब ये किसी भी तरीके से आपको ट्रिग्नोमेट्री का सवाल तो नहीं दिखेगा, क्योंकि आपसे पूछा गया है कि ये कंडीशन दिया हुआ है, दो कंडीशंस हैं, A B C real numbers है पहला कंडीशन, दूसरा कंडीशन है कि A B C plus A plus C is equal to B, तीसरा कंडीशन दिया हुआ है कि ए सी की वैल्यू वन के बराबर नहीं है, तो find the greatest value of this expression. Question देख के तो कहीं से भी कोई नहीं बता सकता कि ये ट्रिग्नोमेट्री का है, अनलेस आपने इस तरह के सवाल पहले किए हुए हैं। तो एक सवाल हमने इस तरीके का किया था, चलिए उसी कॉन्सेप्ट पे बेस हम यहाँ पे इस सवाल को भी कर सकते हैं। कैसे?
टैन वाले में हमने ये अप्लाई किया था, तो टैन वाले के लिए हमारे पास क्या था, sum of three numbers is equal to product of the same three numbers. अगर इस फॉर्म में हो तभी हम टैन अज्यूम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इस फॉर्म में दिया नहीं हुआ है, लेकिन बना सकते हैं। देखिए कैसे, मैं इस b को इधर ले आता हूँ और इस ए बी सी को उधर ले जाता हूँ, तो आपके पास एक्सप्रेशन बन गया a प्लस, ये b इस तरफ लाया है तो हम इसको माइनस बी लिख लेते हैं और plus c is equal to, ये इधर जाके माइनस ऑफ ए बी सी बनेगा, तो इसको मैं लिख रहा हूँ a माइनस बी और इंटू सी। देखिए sum of three numbers is equal to the product of same three numbers. तो यहाँ से हम क्या अज्यूम कर सकते हैं, यहाँ से ये अज्यूम कर सकते हैं कि let a is equal to tan A, b is equal to tan B, in fact minus b is equal to tan B और c is equal to tan C। ठीक है, और अगर ये रिजल्ट है तो यहाँ से हमारे पास क्लियरली मिल गया हमें summation of tan A is equal to product of tan A। और अगर ये रिजल्ट होता है तो अभी अभी हमने पढ़ा था कि a plus B plus C की वैल्यू क्या हो जाती है, n पाई। क्लियर है? ऑल राइट, कन्वीनियंस के लिए आप पाई भी ले सकते हो, n पाई के बदले में कोई भी एक suitable value of n select कर लो। ठीक है, तो मैं suitable value of n one select कर लेता हूँ, क्योंकि अगर ये वन के लिए ट्रू होगा ना तो किसी भी n के लिए ट्रू होगा। ठीक है, तो a plus B plus C is equal to pi मैं ले लेता हूँ। ठीक है, अच्छा, तो यहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है, अगर मैं इसको y बोल दूँ, ठीक है, तो ये y की वैल्यू क्या हो जाएगी, ध्यान से देखिए। A को हम tan a अज्यूम करेंगे तो two upon one plus tan square a, और बच्चों one plus tan square a कितना होता है, सेक स्क्वायर ए, तो ये बन जाएगा two upon sec square a, और one upon sec square a कितना हो जाता है, कॉस स्क्वायर ए। तो यानी यहाँ पे जो एक्सप्रेशन बन गया आपका two of cos square a minus two of cos square b, है ना, और ये बन जाएगा plus three of cos square C. यहाँ पे cos square A cos square B ना होके अगर sine square A sine square B होता तो काफी आसान हो जाता हमारे लिए। तो इसको मैं क्या कर रहा हूँ, वन माइनस टू कॉमन ले लिया इन दोनों में से, इसको one minus sine square A और इसको one minus sine square B लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे टर्म बन जाएगा हमारे पास sine square B minus sine square A, ठीक है, और यहाँ पे बन गया थ्री कॉस स्क्वायर सी। ठीक है, ये बन जाएगा हमारे पास two sine square B into sine minus sine square A क्या हो जाता है, sine B plus A into sine B minus A.
ठीक है, और ये बन गया हमारे पास plus three cos square C. अच्छा, sine B plus A, since A plus B plus C is equal to pi है, तो sine of B plus A को हम pi minus, B plus A को पाई माइनस सी लिख सकते हैं, यानी ये बन जाएगा sine of pi minus C, और sine of pi minus C sine C ही हो जाता है। तो यानी हमारे पास जो एक्सप्रेशन बन गया ये twice of sine C into sine of B minus C, और सॉरी ये बी माइनस ए होगा ना कि सी, ठीक है। और यहां से इसको मैं लिख रहा हूं कॉस स्क्वायर सी को, सिंस यहां साइन सी का फॉर्म है तो मैं इसको भी साइन के फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूं, तो इसको one minus sine square C लिख लेते हैं, तो ये बन जाएगा three minus three sine square C, ठीक है। अब सारे टर्म्स को मैं एल एच एस में लेके आता हूं, तो ये बन जाएगा आपके पास थ्री साइन स्क्वायर सी, ठीक है, minus two sine C sine B minus A, ठीक है, और यहां माइनस थ्री और ये y यहां था तो plus y is equal to zero. अब देखिए, since A B C real है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो एंगल्स होंगे, यानी angle A, angle B, angle C, ये भी क्या होंगे, रियल होंगे। और किसी भी रियल एंगल के करस्पॉन्डिंग जो साइन की वैल्यू होती है वो भी रियल होती है। तो ये आप देखिएगा तो ये एक साइन में क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा हुआ है, ये एक क्या दिख रहा है, साइन में क्वाड्रेटिक इक्वेशन। और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है इसमें साइन जो है वो रियल है। क्या है, रियल है, यानी इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स क्या हैं, रियल है। तो बताइए क्वाड्रेटिक इक्वेशन में किसी भी इक्वेशन का रूट रियल कब होता है? तो इक्वेशन का रूट रियल तब होता है since sine C is real, तो इक्वेशन का रूट तब रियल होता है जब इक्वेशन का discriminant greater than equal to zero हो। डी क्या होना चाहिए, greater than equal to zero. तो यहां से एक काम करते हैं, इसको मैं नेक्स्ट पेज में ले लेता हूं। अगर आपने यहां पे नोट नहीं किया है तो वीडियो पॉज करके इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। तो हमारे पास जो क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन बना था वो बना था three sine square C minus two sine C sine B minus A minus three and plus y is equal to zero. और यहां से हमने बोला कि इसका d जो होना चाहिए वो greater than equal to zero होना चाहिए। तो क्वाड्रेटिक है साइन सी में, तो यानी यहां पे d क्या होता है, d याद करिए b square minus four A C होता है। ये greater than zero, greater than equal to zero होना चाहिए।
तो यहाँ तो ये तो हमारा वेरिएबल ही है, तो हमारे b के करस्पॉन्डिंग टर्म क्या आ जाएगा, twice of sine b minus a, क्योंकि ये तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, तो एक्स के साथ वाले जो टर्म्स होते हैं वही तो कोएफिशिएंट होते हैं। तो यानी अगर ये साइन सी में क्वाड्रेटिक है तो साइन सी का जो कोएफिशिएंट होगा वो बी हो जाएगा। तो साइन सी का कोएफिशिएंट यहाँ से क्या दिख रहा है, minus two sine b minus a, तो बी स्क्वायर के बदले में लिखेंगे minus two sine b minus a whole square, ठीक है, माइनस फोर टाइम्स ए, ए कितना दिया हुआ है, साइन स्क्वायर सी का कोएफिशिएंट यानी थ्री इंटू सी यानी कांस्टेंट टर्म, तो माइनस थ्री प्लस वाई लिख दीजिए, ठीक है, और ये वैल्यू आपकी greater than equal to zero होनी चाहिए। सिंप्लीफाई किया हमने तो ये बन जाएगा four sine square b minus a, है ना, minus four into three minus three plus y greater than equal to zero. ये फोर और फोर मैं कैंसिल आउट कर दे रहा हूँ क्योंकि उधर जाके वैसे भी खत्म हो जाएगा, और इस पूरे टर्म को मैं उस तरफ ले जाता हूँ, तो यानी यहाँ से बन जाएगा sine square b minus a is greater than equal to minus three plus in fact three times of minus three plus y, ठीक है क्या। इस थ्री को इधर लाके डिवाइड कर दीजिए और इस माइनस थ्री को इस तरफ लेते आइए और रीअरेंज करके आप देखिएगा तो ये एक्सप्रेशन कुछ इस तरीके से दिखेगा आपको, y less than equal to three plus sine square b minus a upon three, ठीक है क्या। अब y की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, Y जब भी है ये इस टर्म से इस टर्म के बराबर या इससे छोटा हो सकता है। तो अगर y की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है आपको, तो y की मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए यहाँ पे sine square b minus a का जो वैल्यू होना चाहिए वो अपना मैक्सिमम होना चाहिए। तो साइन स्क्वायर का मैक्सिमम वैल्यू क्या होता है, सिंस साइन का मैक्सिमम वैल्यू वन होता है तो साइन, या फिर आप ऐसे देख सकते हैं कि साइन स्क्वायर का जो रेंज होता है वो माइनस वन से वन तक के बीच में होता है। तो साइन स्क्वायर का जो रेंज होगा ना वो जीरो से वन के बीच में हो जाएगा, यानी साइन स्क्वायर की मैक्सिमम वैल्यू जो आती है वो वन आती है, ठीक है। तो y मैक्स जो होगा वो यहाँ से हो जाएगा थ्री प्लस इस साइन स्क्वायर की मैक्सिमम वैल्यू दैट इज वन और अपॉन थ्री, यानी यहाँ से हमारे पास y मैक्स की वैल्यू कितनी बन गई, ten upon three, and this will be our answer.
ठीक है? तो यहाँ से y की जो मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए बोला था कि आपके पास ए बी सी रियल है, ये दो कंडीशन आपके पास दिए हुए हैं, तो इस एक्सप्रेशन की ग्रेटेस्ट वैल्यू निकालिए, यानी मैक्सिमम वैल्यू निकालिए। तो इस तरीके से कैलकुलेट करने के बाद हमें y की मैक्सिमम वैल्यू क्या मिल गई, टेन बाई थ्री। ठीक है? तो बच्चों अगर आपने ध्यान दिया होगा कि इस लेक्चर में trigonometric identities in a triangle तो हमने देखा है, लेकिन उसके साथ-साथ कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स देखे जो काफी इंपॉर्टेंट होंगे आपके मैथमेटिकल एप्टीट्यूड को बिल्ड करने के लिए। देखिए, मैथमेटिक्स को स्ट्रांग करने के लिए आपको बहुत ज्यादा रटने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है। फॉर्मूला याद होने तो जरूर चाहिए, लेकिन सिर्फ फॉर्मूला याद करने से ही काम नहीं होगा। उन फॉर्मूलों को अप्लाई कैसे करना है, उन फॉर्मूलों को अप्लाई करके क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि अल्टीमेट मोटिव तो हमारा क्या होना चाहिए, क्वेश्चन सॉल्व करना। अगर क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं तो फॉर्मूला याद रखने का कोई मतलब नहीं है, है ना? तो फॉर्मूला सिर्फ याद मत कीजिए, उसको अप्लाई कीजिए क्वेश्चंस में। जब आप एप्लीकेशन करेंगे उसका, तब जा, जाके वो फॉर्मूले याद होंगे। बार बार अप्लाई कीजिए, चार बार, पांच बार, जब पांच बार अप्लाई कर लीजिएगा तब जाके वो फॉर्मूला कहीं आपके दिमाग में फिट बैठेगा। सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला रटने से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है? सो बच्चों, आज का लेक्चर हम लोग यहीं रखते हैं, यहीं पे खत्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग हम लोग करने वाले हैं, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर में जो हम पढ़ेंगे कि ट्रिग्नोमेट्री का यूज करके किसी एक्सप्रेशन को मैक्सिमाइज या मिनिमाइज कैसे करते हैं, यानी किसी एक्सप्रेशन की मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू कैसे निकालते हैं, किसी एक्सप्रेशन का रेंज कैसे निकालते हैं, ये हम लोग सीखेंगे, ठीक है? तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बच्चों, तब तक के लिए आप लोग मेहनत करते रहिए और अपनी तैयारी में बिल्कुल कोई कसर मत छोड़िए। मैं अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूं आपके लिए और आपको बस मेरे साथ-साथ मेहनत करना है और अपने आप देखिएगा कि आपका मैथमेटिक्स कम से कम इतना स्ट्रांग तो हो जाएगा कि आप कभी भी ये नहीं बोलिएगा कि mathematics is my weakest subject. Interest भी मैथमेटिक्स में तभी बनता है जब आप उसमें क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर देते हैं खुद से, और उसको उस लेवल को अचीव करने के लिए, उस पीक को अचीव करने के लिए जहां पे आप खुद से क्वेश्चन कर पाएं, उसके पहले की जो मेहनत है वो आप मेरे साथ कीजिए और अल्टीमेटली मैं ये यकीन के साथ कह सकता हूं कि आप वो पीक जरूर अचीव कर लीजिएगा, ठीक है? All the best, keep studying, stay healthy, thank you.